स्वर कोकिला लता मंगेशकर ने 92 साल के उम्पर में इस दुनिया को अलविदा कहा। मीतेर अविवार की शाम मुंबई के शिवाजी पार्क में लता जी का अंतिम जन्सकार किया गया। इसमें सिनेमा जगत साहित, राजनिती, समाजिक और आर्तिक शेत्र से कई नामचीन लोग लता जी को अंतिम विदा दे रहे थे। और लोगों को में थी कि अमिताब बच्चन भी उन्हें अंतिम प्रणाम करने वालों की कतार में होंगे। पर ऐसा हुआ नहीं। हाला कि अमिताब बच्चन लता जी के पार्थिव शरीर का दर्शन करने उनके आवास पर दोपहर के बाद ही हुआ थे। अमिताब के साथ उनकी बेटी श्वेता बच्चन भी मौजूद थी। दोनों ने लता मंगेशकर के आवास पर जाकर उन्हें अंतिम प्रणाम किया। ऐसा भी नहीं है कि अमिताब बच्चन किसी के अंतिम जन्सकार में शामिल नहीं हुए। पिछले महीने दिलीब कुमार के अंतिम जन्सकार में वो अपने बेटे के साथ मौजूद थे। फिर ऐसा क्या हुआ कि अमिताब लता मंगेशकर के अंतिम जन्सकार में नहीं आए। करीबी सूत्रों की माने तो ऐसा नहीं है कि अमिताब बच्वन लटा जी के अंतिम संसकार में जवाना नहीं जाते थे लेकिन ऐसी कुछ मचबूरी थी कि अमिताब को अंतिम विदा के वक्त अपने कदम रोकने पड़े सूत्रों की माने तो ऐसी सला उन्हें डॉक्टर्स की ओर से दी गई है कि वो भीड़ भाड़ वाली जगा पर जवाने से बचे इस वीडियो में फिलाल इतना ही ऐसी ही तमाम जवानकारियों के लिए च्वानल से जुड़े रहें और पोल्ड सकाई को सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी न भूले